तो मेरी बारी थी।
Congress के लिए सबसे बड़ी मजबूरी इस समय यही है कि वो अपने अस्तित्व को कैसे बचा कर रखे। अस्तित्व मैं इसलिए नहीं कह रही हूं, मैं इसलिए कह रही हूं इस शब्द का इस्तेमाल कि टीएमसी जो है वो ज्यादा से ज्यादा सीटें ममता बनर्जी कहेंगे कि साहब विधानसभा में तो मेरा इतना अच्छा प्रदर्शन था तो मुझे मिलनी चाहिए। उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी और अगर मायावती आती है तो वो कहेंगे कि साहब आपकी तो जमीन ही नहीं है। बिहार की अगर मैं बात करूं तो आरजेडी और जेडीयू आपके सामने अड़कर खड़ी हुई है। पंजाब की बात करूं तो आम आदमी पार्टी आपके सामने अड़कर खड़ी हुई है क्योंकि उन्होंने विधानसभा में अच्छा प्रदर्शन किया है। तो क्या Congress के लिए इस समय यह लड़ाई है कि डू और डाई सिचुएशन, या तो हर सूरत हाल में इस इंडिया गठबंधन को बचाओ, चुनाव में आगे बढ़ो, और नहीं तो फिर तो मोदी जीतेगा।
नहीं, ऐसा तो ये सारा सारा मीडिया और टेलीविजन पर ही है, मुझे अंदर तो कुछ दिखाई नहीं देता। चर्चाओं में तो बहुत अच्छी चर्चा हो रही है, लेकिन मुझे पूरा वक्त दीजिएगा क्योंकि जो जो, जो शहजाद ने कहा है वो मुझे सच जो है आपके माध्यम से बताना है।
अतुल जी, बहुत लंबा चौड़ा अनुभव है मेरा पत्रकारिता का। आप टीवी पे बोले या ना बोले, लेकिन अंदर खाने क्या चलता है गठबंधन की राजनीति में ये मैं बहुत अच्छी तरह समझती हूँ और जानती भी हूँ, और इसीलिए ये सवाल पूछ रही हूँ।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। हाँ सुनिए ना, सुनिए, ठीक है ना, ठीक है ना, मैं जो नहीं नहीं नहीं, ऐसा कोई ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, सामने सारा जो है आ जाएगा। चाचा भतीजे का तो हमने देख ही लिया, चाचा को इन्होंने रिटायर करने का सोचा है और चाचा जो है वो भाभी जी को आने नहीं देना चाहता है, तो ये तो इनका घर का परिवारवाद जो है, बड़ी बड़ी बातें की, लेकिन परिवारवाद बाजू में ही बैठा है शहजाद भाई के, तो वो दिखता है। इन्होंने पीडीपी की बात की, पीडीपी और इनका जो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम का जो एजेंडा तय होता है उसका पांचवा कॉलम, पांचवा आर्टिकल जो है वो तीन सौ सत्तर को हम वैसा ही रखेंगे, ऐसा बीजेपी ने पीडीपी को शब्द दिया था, तो ये झूठ हमारे सामने न बोला। इन्होंने करप्शन की बात की, ये अमित शाह जी जाकर का क्या कहते हैं मेघालय में, कोनराड संगमा इतना करप्ट आदमी दुनिया में कोई नहीं है, इसने सबसे ज्यादा करप्शन किया है, और दो सीटें जीतने के बाद वहां जाकर उनके साथ सरकार बना लेते। सत्ताईस जुलाई को जाकर या महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र के बारे में क्या कहते हैं, भोपाल में देश के प्रधानमंत्री कहते हैं कि सत्तर हजार करोड़ का घोटाला किया है, पच्चीस हजार करोड़ का जो घोटाला है बैंक का किया है, दो जुलाई को उनके साथ में लेके दो जुलाई को जो है उनको उप मुख्यमंत्री बना देते। तो ये बात जो है वो एकदम सामने स्पष्ट तरीके से आती है। ये बात तो सही है, और तीन सौ सत्तर जो है आज भी कॉन्स्टिट्यूशन में है, ये झूठ किसी और को बताएं।
लेकिन अतुल जी, आप चाचा भतीजे का इतना जिक्र कर रहे हैं, ये बताइए महाराष्ट्र के चाचा को लेकर क्या हालात हैं?
जहां उन्होंने कहा मोदी
क्योंकि निकलकर तो यही बात सामने आ रही है कि चाचा जो है वो अंत में आते आते भतीजे का ही साथ देंगे, ऐसा हमारे सूत्र कह रहे हैं, मैं गलत भी हो सकती हूँ।
चाचा जी आदरणीय पवार साहब अभी नीचे ही है और सारा जो है वो कैसा अरेंजमेंट चल रहा है, इंतजामात कैसे चल रहा है, वो सब देख रहे खुद सामने आकर।
हम्म,
तो जो पवार साहब जो हमारे साथ में है और जितने भी सर्वे है वो सब खुल के बता रहे, लेकिन मुझे कुछ बातें बताना चाहूंगा।
ठीक है।
वो चांद की बात तो नहीं करूंगा मैं, वो साउथ चाइना में नहीं है, वो ऊपर है, स्पेस में है। और मैं ये भी बात नहीं कहूंगा कि अनुराग ठाकुर को सूरज पे भेज दो, सूरज पे कौन जा सकता है, जरा अनुराग ठाकुर को बोलो 6000 डिग्री सेल्सियस तो उसका कोर का टेम्परेचर होता है।
अरे फिर आप लोग ना,
लेकिन एक बात, एक बात, जो लोग चार सौ दस रुपए का सिलेंडर दो हज़ार चौदह का बारह सौ का कर कर दो सौ रुपए कम कर कर हमने क्या सौगात दी है चुनाव के मुहाने पर। तो चुनाव के मुहाने पर कई बार कम करके उसके दो गुना बढ़ाया है तो अभी जनता इनके ऊपर भरोसा नहीं करेगी। उज्ज्वला में इतना महँगा कर दिया, चार सौ रुपए कम करके भी वो ले नहीं सकते, सतासी फ़ीसदी महिलाओं ने तो लिया नहीं है, और अभी इन्होंने जो कम किया है चुनाव के बाद बढ़ने वाला ये सबको मालूम है। अभी इन्होंने पेट्रोल की बात की, वैट की बड़ी बड़ी बातें की, पेट्रोल पे बत्तीस रुपया, डीजल पे तैंतीस रुपया इन्होंने जो बढ़ा दिया, इन्होंने एक रुपया जो रोड इंफ्रास्ट्रक्चर सेस था उसको अठारह रुपए कर दिया। सेस डिस्ट्रीब्यूट नहीं होता सेंटर और स्टेट में, सारा का सारा जो है केंद्र के पास रहता है।
चलिए अच्छी बात है, इतनी कमियाँ हैं तो पहुंची जनता के बीच में।
इन्होंने दो रुपया और साढ़े चार रुपया डीजल पेट्रोल पे जो है एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्कुल पहुँच रहे हैं हम। हम पांच सौ रुपए का सिलेंडर दे रहे हैं, हम ओल्ड पेंशन स्कीम लागू करने की चारों स्टेट में बात की है, हमने 25 लाख रुपए का चिरंजीवी जो है राइट टू हेल्थ वो सारा दिया है।
हाँ ठीक है।
तो हम जो कर रहे हैं, हमारा जो एजेंडा है, हमारी मंशा जो है वो जनता के सामने है। और ये झूठम झाट जो है ये Shehzad Poonawalla मेरे सामने तो ना बोले कम से कम।
ठीक है, Shehzad पूनावाला, एलजेपी में चाचा भतीजा अलग हुए, उसका आपने फायदा उठाया, और यहाँ महाराष्ट्र में तो आपने चाचा भतीजे के बीच बीच में ही दरार डाल दी। तो
अरे इन्होंने ही किया, इन्होंने ही किया।
देखिए, अब मुझे लगता है कि मेरी बारी है। मैंने बड़े पेशेंस से सारी बातें सुनी और आपने उनको लंबा मौका भी दिया है।
बोलिए ना, मैं मैंने सवाल आपसे पूछ लिया है। हाँ
पहले तो मैं सख्त आपत्ति जो उन्होंने शब्दावली झूठम जाट, ये इस प्रकार की बातें और इस प्रकार की शब्दावली नेशनल टेलीविजन की नहीं होती। इससे पहले भी उन्होंने पवार साहब के लिए नीच, अभी भी वो नीचे है, मतलब कि उनके लिए क्या काम ना कर रहे हैं मुझे समझ में नहीं आ रहा। ये हो सकता है उनकी हिंदी की कमजोरी हो या हो सकता है उनकी मानसिकता हो।
नीचे है यानी नीचे है यानी वो हॉल में, हाँ हॉल में सब देख देख देखभाल कर।
नहीं, नीचे है मतलब इसका क्या है? आप किसी भी, आप ही के साथी हैं, अगर आप इस प्रकार की बातें किसी व्यक्ति के लिए करेंगे, इतने बुजुर्ग व्यक्ति के लिए, तो मुझे लगता है कि ये बहुत ही नहीं, मैं
नहीं नहीं, ये आप गलत बात पकड़ रहे हैं शहजाद, ये आप गलत बात पकड़ रहे हैं।
ये ये
मैं
नहीं नहीं, ये ये
ये ये
आपसे कह रहा हूं ये इस प्रकार की
ये कैसी बात है?
ये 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 रोने
अरे ऐसे ही बोलते
बातें नहीं होनी
वाला खेल है,
ना शहजाद,
चाहिए।
ये ये रोना है,
शहजाद
वो अभी भी नीचे
ये
मैं और आप यहाँ
हैं,
Shehzad Poonawalla हरदम रोता है, शहजाद
फोर्थ फ्लोर पे बैठे हुए हैं, हम भी
वो अभी भी नीचे
पूनावाला हरदम रोता
अगर किसी के लिए
हैं, मतलब
है।
बात करें तो हम बोलेंगे कि भाई वो नीचे है।
नहीं, किस प्रकार से वो नीचे हैं बता दीजिए, एक्सप्लेन कर
शहजाद पूनावाला, शहजाद
अरे वो तो उन्होंने कर
दे वो।
पूनावाला, शहजाद पूनावाला का मैं
दिया ना कि हॉल में,
अच्छा
निषेध
मुद्दे से मत भटकिए।
नीचे
करता हूं इस बात का,
आप ये
हैं, अच्छा।
शहजाद
और झूठम
बताइए कि आपने एक चाचा,
पूनावाला का मैं निषेध करता हूं।
जाट भी ठीक है, वो भी जस्टिफाइड और लेजिटिमेट पार्लियामेंट्री लैंग्वेज है
नहीं इस तरह की भाषा में
इंतजामात,
आपके यहाँ, ठीक है।
नहीं है वो करती हूँ।
नहीं नहीं,
चलिए
इंतजामात जो है, इंतजामात किस तरह के चल रहे हैं,
झूठम जाट क्या होता है? अब मैं, मुझे शर्म आ रही है कि एक महिला एंकर के
चलिए सुन लेते हैं,
मैं तो मैं कई कई बार दिखा देता हूं आपके प्रवक्ताओं का।
सामने मुझे ये शब्दावली, क्योंकि रोका नहीं गया ऐसी शब्दावली को, और यही चीजें करते हैं ये लोग।
चलिए चलिए,
अब मुझे मुझे अपनी बातें रखने दीजिए।
झूठ और झूठ, इसका मतलब है झूठ और सिर्फ झूठ।
हाँ
अरे मान्यवर, आप लोग महँगाई के खिलाफ इतना बड़ा मोर्चा लेकर निकले हो तो 200 यूनिट फ्री की बात की थी कर्नाटका में, वहां पर 80 पैसा बिजली का दाम बढ़ा दिया।
अरे अरे रोने का, अरे रोने का क्यों ऐसा नाटक करते हो शहजाद भाई? अपने मुद्दे रखो ना, रोता रोते क्यों हो?
आपने हिमाचल प्रदेश में 300 यूनिट बिजली की माफी की बात की थी,
अपने मुद्दे रखो ना, रोते क्यों हो?
हम्म अतुल जी अब थोड़ा शांत होके बैठिए।
लगातार डिस्टर्ब कर रहे हैं।
देखिए जब आप बोल रहे थे मैंने इनको नहीं बोलने दिया, और मैं चाहती हूँ कि अब आप शांत होके सुने।
चार मिनट वो बोले, अब मेरे बीच में बोले जा रहे हैं और आप रोक भी नहीं पा रही हैं उनसे।
नहीं नहीं, मैं रोक रही हूँ, आपके सामने तो रोक रही हूँ।
हाँ तो रोक दीजिए।
चलिए शहजाद बोलिए।
अब मैं तो पूछ रहा हूं ना कि आपने क्या वादा किया था कि 200 यूनिट फ्री हम कर्नाटका में देंगे, 80 पैसे वहां बढ़ा दिया आपने।
हम्म
आपने 1500 रुपए महिलाओं को हिमाचल में देने की बात की थी, वो तो देना दूर की बात है, छह रुपया डीजल का पिछले छह महीनों में बढ़ा दिया, और वहां पर 300 यूनिट बिजली माफ करने के बदले आपने वहां पर लगभग 22 पैसे बिजली के बढ़ा दिए।
एक मिनट, ये ये, ये गलत बता रहे हैं।
तो ये महँगाई वहां पर लोगों को बचाइए ना। राजस्थान में सबसे ज्यादा महँगाई है, नौ फीसद से ऊपर महँगाई का दर है। वहां पर क्या किया, कुछ जवाब नहीं देंगे। अब आते हैं सीट शेयरिंग। हम कहां सीट शेयरिंग, मैंने एक भी बार सीट शेयरिंग को लेकर बात नहीं की। मैं तो कह रहा हूं कि कम से कम आप लोग पीएम शेयरिंग और आइडिया शेयरिंग कर लो।
क्या विजन होगा? देखिए उन्होंने सही कहा, हमारा विजन डॉक्यूमेंट नहीं है, केवल एम्बिशन डॉक्यूमेंट है। ये मेरा स्टेटमेंट है। राहुल गांधी इंडिया, इनके गठबंधन का नाम है, हालाँकि मैं मानता नहीं हूं, ये इंडिया के चेहरे होंगे, भूपेश बघेल कह रहे हैं। इनके एक साथी कहते हैं कि चुनाव के बाद तय किया जाएगा, इनके एक साथी कहते हैं कि स्टालिन को बना दो, आम आदमी पार्टी कहती है कि राहुल गांधी को तीसरी बार मत बनाओ। तो ये तो चेहरे पर भी एक बात नहीं हो पा रहे हैं। दूसरी बात, राहुल गांधी के पास ज्यादा एक्सपीरियंस है नीतीश कुमार से, राहुल गांधी के पास ममता दीदी से ज्यादा एक्सपीरियंस है, शरद पवार से ज्यादा एक्सपीरियंस है। तो ये उनकी मानसिकता भी देखिए कि राहुल गांधी की लॉन्चिंग किसी प्रकार से हो जाए। और देखिए, आप चाँद सूरज की बात मत करो, आप तो बेटे का ही लॉन्च करा दो भाई, आपसे तो वो काम भी नहीं हो पा रहा है। चौदह बार लॉन्चिंग फेल हो चुकी है, इसरो भी आपकी मदद नहीं कर पाएगा, चाँद सूरज तक तो आपको पहुँचना ही नहीं है, केवल राहुल की लॉन्चिंग करवा दो आप।
ये कैसे ये ये जो ये जो फेल होने का ये जो चौदह बार फेल होने की लॉन्चिंग के आप ज़िक्र अब आपने कर ही दिया है तो इसलिए सवाल तो ये बनता है ये फेलियर का क्राइटेरिया क्या है?
और आखिरी बात,
मतलब कैसे फेल हो गए?
हाँ मैं आपको नहीं, जो आदमी 40 बार चुनाव हारे, दो लोकसभा के चुनाव हारे, यदि वो पास है तो आप बताइए उनको, और भी उनको चेहरा अभी तुरंत घोषित कर दीजिए, पूछ लीजिए ना,
कैसे कैसे फेल मान रहे हैं आप?
नहीं शोभना जी मुझे जवाब देना है सब झूठ बोलता है ये।
राजीव जी बैठे हुए सर्वसम्मति से घोषित क्यों नहीं कर देते? और congress party ने तो घोषित और थोपने का काम कर दिया है।
नहीं नहीं नहीं।
राजीव जी से पूछा क्या भूपेश बघेल को ऐसे वैसे प्रवक्ता नहीं है, वो मुख्यमंत्री है, बिना प्रथम परिवार की इजाजत के वो ऐसा बयान दे भी नहीं पाएँगे।
झूठ बोले सब ये हाँ।
परंतु इनके साफ साफ कहने के बाद कि ये तय होगा बाद में चुनाव के, तब भी अगर भूपेश बघेल, अशोक गहलोत ये बार बार कह रहे हैं, इसका मतलब राजीव रंजन और नीतीश कुमार जी को कितना समझते हैं ये लोग, कितनी तरजीह देते हैं, ये Congress ने स्पष्ट किया। या अतुल जी बोल दे कि भूपेश बघेल का बयान गलत है।
चलिए अब पीएम।
Zee News.